फिर बाद में फर्स्ट एंड लास्ट को आप ज्वाइन कर दो। और आप यहाँ पे आपको क्या बोला है, फाइंड इट्स वेट। आप तो बहुत सारे यूनिवर्सिटीज में इसका ही नाम शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ होता है। यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा आपका जीरो है, यहाँ पे क्या है दोस्तों टू है। दोस्तों Pradeep Giri Academy चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम ग्राफ थ्योरी में दोस्तों दो टॉपिक लेने जा रहे हैं। जो हमारा पहला टॉपिक है दोस्तों वह है डाइक्स्ट्रा शॉर्टेस्ट पाथ एल्गोरिथम, और दूसरा जो टॉपिक है दोस्तों वो है हमारा नियरेस्ट नेबर मेथड। दोनों ही टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बट इसके अंदर से मैं बता देना चाहता हूं कि ये वाला जो टॉपिक है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, बट ये वाला जो टॉपिक है दोस्तों बहुत सारे यूनिवर्सिटीज में इसका ही नाम शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ होता है, तो प्लीज समझने की कोशिश करना। कहीं कहीं पे ये टॉपिक किसी किसी ब्रांच में कैंसिल कर दिया गया है, किसी किसी ब्रांच में ये टॉपिक है, तो दोस्तों इसलिए मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता देना चाहता हूँ। बाकी के जो वीडियोस हैं वो सभी को टॉपिक्स हैं, बट यहाँ पे ये दोनों टॉपिक किसी ब्रांच को हो सकता है, सीएस वालों को ये है, IT वाले को ये है। तो आपका जो टॉपिक है आप अपने सिलेबस में देख लेना, आपके पास बुक्स है तो आप उस टॉपिक को फॉलो करना। अगर आपका ये टॉपिक है तो आप इसे देखना, अगर आपका ये टॉपिक है तो आप इस वीडियो को देखना। तो ओवरऑल दोनों ही टॉपिक मैं इस वीडियो में कवर कराने जा रहा हूँ। चलो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे यहाँ ये वाला टॉपिक मैं आपको थोड़ी देर के बाद लेता हूँ, पहले ये वाला टॉपिक कवर करा देता हूँ। देखो दोस्तों यहाँ पे मैं इसे बहुत प्यार से मैं इसे डीजे एल्गोरिथम भी बोलता हूँ, जिसे हमें शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ यहाँ पे क्या करना है दोस्तों फाइंड आउट करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे चेक करना है दोस्तों कि यहाँ पे कितने वर्टेक्स हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, एफ है, जी है, और दोस्तों एच नहीं है। देखो A B C D E F G और बाद में दोस्तों जेड है। अब दोस्तों बहुत ही आराम से वन बाय वन हम इसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अब दोस्तों देखो ए जो इनिशियल वैल्यू है दोस्तों वो हमेशा आपको इसको क्या करना है, जीरो ले लेना है, और वो आपका क्या रहेगा, फिक्स वैल्यू रहेगा। वो आपका वैल्यू क्या रहेगा दोस्तों, फिक्स होगा। आपने उसको जीरो कंसिडर कर लिया। अब दोस्तों अगर आपने इसको जीरो कंसिडर कर दिया तो ए से कनेक्टेड बी है, ए से कनेक्टेड सी है, ए से कनेक्टेड डी है। ए से कनेक्टेड बी है तो वहां पे आपको कितना वैल्यू दिखाई दे रहा है, टू। ए से कनेक्टेड दोस्तों सी है, वहां पे क्या वैल्यू दिख रहा है, फोर। ए से कनेक्टेड डी है दोस्तों, वहां पे वैल्यू क्या है, फाइव। बहुत ध्यान से देखना, बहुत इजी तरीके से आपको चीजें समझ में आएगी। क्या ए से कनेक्टेड ई है, नहीं है। ए से कनेक्टेड एफ है, नहीं है। ए से कनेक्टेड जी है, नहीं है। ए से कनेक्टेड जेड है, नहीं है। तो जो नहीं है दोस्तों वहां पे क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी, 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 इन्फिनिटी। क्या बात है। अब दोस्तों ये होने के बाद आपको क्या करना है, यस, इसमें से आपको एक मिनिमम वैल्यू सिलेक्ट करना है जो सबसे मिनिमम हो। तो दोस्तों सबसे मिनिमम वैल्यू ये है, तो आपने इसको सिलेक्ट कर लिया और उसके अकॉर्डिंग आपको नेक्स्ट स्टेप लिखना है। तो देखो नेक्स्ट स्टेप में ये जीरो आपने सेम रखा, ये आपका मिनिमम वैल्यू है। और दोस्तों इसके बाद इसके अकॉर्डिंग मैं बाकी के वैल्यूज को क्या करूंगा दोस्तों, फाइंड आउट करने की कोशिश करूंगा। अब देखो मैं डायरेक्ट कहाँ पे आ गया हूँ दोस्तों, बी पे आ गया हूँ। बी यहाँ पे मैं अब यहाँ पे पहुंच चुका हूँ। अब मैं यहाँ पे पहुंच चुका हूँ तो यहाँ से देखो कनेक्टेड क्या है दोस्तों, ए तो ऑलरेडी फिक्स है, उससे तो कुछ लेना देना नहीं। बी से दोस्तों सी कनेक्टेड है, कितना है दोस्तों वन। अब एक चीज आपको ध्यान देना है, बी से सी कनेक्टेड है, यहाँ पे कितना लिखा है दोस्तों वन। मतलब यहाँ पे जब आप सी में वन आप नहीं लिखोगे, आपको ये टू प्लस करके लिखना है, मतलब यहाँ पे आप क्या लिखोगे थ्री। बट एक और चीज ध्यान रखना है, एक और चीज की खर्चे ज्यादा नहीं होने चाहिए। इसके ऊपर देखना है कि यहाँ पे खर्चा कितना है दोस्तों, चार, यहाँ पे कितना है, थ्री दिखाई दे रहा है, ऊपर फोर दिख रहा है, नीचे थ्री, तो मिनिमम खर्चा थ्री है। तो दोनों में से जो मिनिमम होगा वो वैल्यूज लिखना है। तो ऑलरेडी थ्री जो है वो मिनिमम वैल्यूज है, तो ये आपने लिखा। अगर इनकेस आपका जो वैल्यू आता उससे मिनिमम खर्चा ऊपर वाले करते तो भाई उनको बुलाना पड़ता। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, हमेशा ये स्टेप देखते रहना। अब दोस्तों देखो मैं जा रहा हूं, अब मैं फिर से बी वाले से मैं डी पे जाऊंगा। बी वाले से डी कनेक्टेड है क्या दोस्तों? नहीं है, वो नहीं देखूंगा। बी वाले से ई कनेक्टेड है क्या दोस्तों? बी वाले से ई कनेक्टेड है दोस्तों, यहाँ पे देखो थ्री है, तो ये टू में अगर मैं थ्री प्लस करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, फाइव। बी से एफ कनेक्टेड है क्या दोस्तों? बी से एफ कनेक्टेड है दोस्तों, यहाँ पे वन है, तो मतलब टू में अगर वन प्लस करता हूँ तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, थ्री। एंड दोस्तों इसके बाद बी में से जी कनेक्टेड है क्या? नहीं है, तो बाकी जो भी कनेक्टेड नहीं है दोस्तों उसको हम एज इट इज कॉपी करेंगे। देखो ये आपने कॉपी किया, यहाँ पे भी आपने कॉपी किया, यहाँ पे भी आपने कॉपी किया, सेम वही फंडा, कुछ अलग नहीं। फिर से आप चेक करो कि मिनिमम वैल्यू क्या है दोस्तों, तो मिनिमम वैल्यू सर यहाँ पे दो दो दिख रहा है, आप ये दोनों में से कौन सा वाला भी ले सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे सपोज मैंने थ्री लिया, अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपने जीरो रखा, यहाँ पे अब ये टू भी आपका वैल्यू आ गया, ये अब आपका क्या है, फिक्स वैल्यू आपने कंसिडर किया, उसके रिस्पेक्ट में आपको बाकी के वैल्यूज लिखना है। अपने आप को थोड़ा सा रोक के रखना, घाई गड़बड़ में आगे पीछे देखने के चक्कर में क्वेश्चन के आंसर रॉन्ग हो सकते हैं। अब देखो यहाँ पे थ्री है, अगर आप इसे सॉल्व करने जाते हो तो आप किस तरह से सॉल्व करोगे दोस्तों, थ्री सी पे है, सी पे आप आगे, सी से कनेक्टेड दोस्तों ए है, फिक्स हो गया है, बी फिक्स हो चुका है, तो दो चीजें बस आपको लिखना है, डी और एफ। अब दोस्तों सी से कनेक्टेड एफ जो है टू है, तो मतलब अगर मैं ये थ्री में अगर टू प्लस करूं तो फाइव हो जाएगा। तो एफ पे दोस्तों ये देखो यहाँ पे फाइव आ रहा है, पर खर्चा दोनों में से किसका है, खर्चा कम किसका है, थ्री का। तो आपको यहाँ पे ना चाहकर भी फाइव आ रहा है, फिर भी आपको ऊपर वाला ही वैल्यू कॉपी करना होगा, तो ध्यान रखना, इसलिए ग्रीन कलर से लिख रहा हूं। अब दोस्तों यहाँ पे अब इसके बाद आपको क्या ध्यान रखना है, अब ये होने के बाद दोस्तों आपको, आप सी वाले पॉइंट पे हो, सी वाले से आपने एफ का देख लिया, आपने बी तो आपका फिक्स है, ए फिक्स है, डी देखो यहाँ पे टू है, थ्री में अगर आप टू प्लस करोगे तो फाइव होगा, और ऊपर भी खर्चा पांच रुपये, नीचे भी पांच रुपये, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और बाकी सी वाले से तो ई नहीं कनेक्टेड है, जी भी नहीं कनेक्टेड है और जेड भी नहीं कनेक्टेड है, तो बाकी के सभी वैल्यूज आप same to same copy paste मारोगे, ठीक है, यस। अब इसके बाद सर बता दो फिर से अब कौन सा तरीका, वही जितने भी वैल्यूज हैं उसमें जो मिनिमम वैल्यूज है वो आपका वैल्यू है। तो आप देखो आप यहाँ पे क्या लिखोगे दोस्तों, जीरो है, ये यहाँ पे क्या आएगा टू है, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों थ्री है। हाँ, अब ये पूरे में से अगर आपको दिखाई दे रहा होगा तो सबसे मिनिमम वैल्यूज आपको ये दिख रहे हैं थ्री। अब थ्री आपको मिनिमम वैल्यूज दिख रहा है दोस्तों, तो आप क्या करोगे, एफ पे आ जाओ, एफ पे आ गए आप, देखो ना ये थ्री वैल्यूज एफ का है ना, एफ पे आ गए। अब एफ से कनेक्टेड दोस्तों ई है क्या, यस है, यहाँ पे टू लिखा है, तो मतलब ये थ्री में टू प्लस करोगे फाइव, तो यहाँ पे ऑलरेडी फाइव है तो ई के नीचे फाइव आ गया। अब दोस्तों ये देखो, हाँ ये थ्री भी नीचे लिख दो। अब दोस्तों यहाँ पे डी कनेक्टेड है क्या, ये हम कहाँ पे आए, एफ पे, एफ से डी कनेक्टेड है, वन है, तो दोस्तों ये थ्री में अगर वन प्लस कर दोगे तो फोर हो जाएगा। यस, मिनिमम वैल्यूज है, लिख सकते हैं। अब दोस्तों ये एफ जो है, एफ जो है दोस्तों जेड को भी कनेक्टेड है, यहाँ पे सेवन है, तो थ्री में अगर हम सेवन प्लस करते हैं तो टेन आएगा, तो यहाँ पे दोस्तों हम टेन लिखेंगे। और इन्फिनिटी से टेन छोटा है, इन्फिनिटी मतलब बहुत बड़ा वैल्यू। अब दोस्तों यहाँ पे जी, एफ से हमारा कनेक्टेड जी है, यहाँ पे फोर है, तो यस इस थ्री में अगर हम फ्लो को प्लस करते हैं तो दोस्तों सेवन होगा। तो फाइनली ये स्टेप भी हमने लिख दिया। अब ये स्टेप लिखने के बाद फिर से आपको ये बचे हुए में से मिनिमम वैल्यू सिलेक्ट करना, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर। अब दोस्तों यहाँ पे अगर मैं रखूंगा तो ये क्या है दोस्तों जीरो, यहाँ पे क्या है दोस्तों टू है, यहाँ पे क्या है दोस्तों थ्री है, यहाँ पे क्या है दोस्तों आ, ये ये जो फिक्स वैल्यूज हो चुके हैं ये चेंज नहीं होंगे, और ये आपने क्या लिया फोर। अब उसके रिस्पेक्ट में आपको रिमेनिंग तीन वैल्यूज क्या करने हैं दोस्तों, फाइंड आउट करने हैं। अब देखो रिमेनिंग तीनों वैल्यूज हम कोशिश करते हैं फाइंड आउट करने के लिए इस फोर के रिस्पेक्ट में। तो दोस्तों यहाँ पे फोर है, फोर डी पे है, डी पे आ गया। अब डी पे आने के बाद डी से ई कनेक्टेड है क्या, नहीं है भाई। डी से जी कनेक्टेड है क्या, यस है, तो टू है। तो अगर आप यहाँ पे आपका फोर है, फोर में अगर आप टू प्लस करते हो तो दोस्तों जी पे सिक्स आ रहा है, और सिक्स हम लिख सकते हैं क्योंकि ऊपर सेवन है तो सिक्स स्मॉलर वैल्यू है। अब दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट है, फिर से जो आपका आपने कंसिडर किया है यहाँ पे। अब दोस्तों यहाँ पे आपने डी लिया है, डी से जी कनेक्टेड है, ठीक है, हो गया। डी से दोस्तों जेड तो कनेक्टेड नहीं है, डी से दोस्तों ई भी कनेक्टेड नहीं है, तो ये दोनों वैल्यूज वैसे के वैसे ही कॉपी होंगे। अब दोस्तों इसमें से अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये आपका मिनिमम वैल्यूज है। तो दोस्तों देखो ये टेन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया, और दोस्तों ये थ्री हो गया। तो मतलब अभी वाला जो वैल्यूज है दोस्तों हमने फाइव वाला सिलेक्ट किया। अब फाइव के रिस्पेक्ट में अगर जाओगे तो फाइव कहाँ पे है दोस्तों, ई पे है, ई पे चले जाओ। ई से दोस्तों जी का जो रास्ता है नहीं है, ई से डायरेक्ट जी नहीं है क्योंकि बीच में एफ आ रहा है तो वहां पे नहीं आएगा। ई से आप जेड जा सकते हो, यहाँ पे थ्री है। तो दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो ई का वैल्यू कितना है दोस्तों, ई का वैल्यू फाइव है, और फाइव में अगर मैं ये थ्री प्लस करता हूँ तो एट, तो जेड पे आंसर दोस्तों एट आ रहा है। यस मैं एट लिख सकता हूँ क्योंकि ऊपर वाला वैल्यू उससे ग्रेटर है, तो मैं ये वैल्यू लिख सकता हूँ। और दोस्तों इसके बाद अगर आप ध्यान से देखोगे तो जी वाला कनेक्टेड नहीं है तो ये सिक्स का सिक्स ऐसे ही कॉपी करोगे। अब यहाँ पे अगर आप मिनिमम वैल्यूज की बात करोगे तो ये मिनिमम वैल्यूज है, तो यहाँ पे देखो दोस्तों आपने, मैंने यहाँ टेन लिख दिया। यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा आपका जीरो है, यहाँ पे क्या है दोस्तों टू है, यहाँ पे क्या है दोस्तों थ्री है, यहाँ पे क्या है फोर है, यहाँ पे क्या है फाइव है, यहाँ पे क्या है दोस्तों थ्री है, ये भी सिक्स है। और सिक्स के रिस्पेक्ट में आपको अब वैल्यू निकालना है तो सिक्स किसका वैल्यू है, जी का, जी पे आ जाओ। अब दोस्तों वहां पे सिक्स लिखा है, आपको कहाँ पे जाना है दोस्तों जेड पे, तो यहाँ पे क्या है दोस्तों वन, सिक्स में अगर मैं वन प्लस करता हूँ तो दोस्तों सेवन आता है, और दोस्तों ये सेवन जो है एट से स्मॉलर है तो आप लिख सकते हो। तो फाइनली इसी तरीके से आपको चाहे कौन सा भी क्वेश्चन है, अगर हो सकता है कि यहाँ पे मल्टी लूप हो तो भी आपको डरने की जरूरत नहीं है, आपके बुक में मल्टी लूप का क्वेश्चन है, आप प्लीज देख लेना एक बार।
वो भी आपको सॉल्व करने आएगा। एक बार सॉल्यूशन तो देखना बहुत जरूरी है और रिवीजन लूंगा तो और बहुत सारे सम मैं सॉल्व कराऊंगा। तो अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये पूरा का पूरा पार्ट हमने कवर किया। अब ये कवर करने के बाद अब आपको क्या करना है दोस्तों, शॉर्टेस्ट पाथ आपको लिखना है। तो शॉर्टेस्ट पाथ कितना है दोस्तों, आपको सेवन आया। देखो यहाँ पे शॉर्टेस्ट पाथ पूछा है between A and Z, A and Z में कितना आया दोस्तों, सेवन आया, आपको दिखाई दे रहा है। और दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है, उस पाथ को लिखना भी है कि वो पाथ कौन सा है। तो दोस्तों देखो एक बार अगर आप ध्यान से देखोगे तो पहले मैं ए पे गया था, फिर अगर आप देखोगे तो मैंने सी वाले पॉइंट, मतलब ये वाले पॉइंट नहीं सॉरी, पहले मैं ए के बाद दोस्तों मैं बी पे गया था, फिर मैं यहाँ ये वाले पॉइंट को लिया था, ये वाले को लिया था, ये वाले को लिया था, ये वाले को, ये वाले को, और ई भी लिया था। बट अगर मैं ऐसे जाऊं तो देखो मैंने अगर समझो फोर लिया, फिर वन लिया, five six seven eight nine ten, ten हो रहा है। फिर मैं अगर समझो यहाँ पे ऐसे में मैं गया तो नहीं हो पाया, तो अब ऐसे जा रहा हूँ, तो ऐसे देखो टू हुआ, फिर यहाँ पे ये थ्री हुआ, फिर ये फोर है, फिर ये फाइव सिक्स है, फिर ये सेवन है। क्या बात है। तो ऐसे ही आपको चेक करना है तो आपको वहां पे पता चल जाएगा कि आपका शॉर्टेस्ट पाथ कौन सा है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, ए, ए किसके बाद जाएगा बी, बी किसके बाद जाएगा दोस्तों एफ, एफ किसके बाद जाएगा डी, और डी किसके बाद जी, और जी किसके बाद दोस्तों जेड। तो फाइनली यहाँ पे देखो A B F D G और जेड परफेक्ट है। तो यहाँ पे ये पूरा का पूरा पार्ट बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको समझा दिया। अब दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाँ, यहाँ पे जिनका ये वाला पार्ट कवर हो गया है, मतलब जिनका ये वाला पार्ट बस आने वाला है, उनको मैंने कवर करा दिया है। अब नेक्स्ट पार्ट तो बहुत ईजी पार्ट है, ये वाला पार्ट भी हम कवर करते हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे देखो लिखा है कि use the nearest neighbour method, find the Hamiltonian circuit. Already मैंने इसके ऊपर वीडियोस अपलोड कर दिया है, आपको शायद नहीं दिख रहा होगा, मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ स्टार्टिंग फ्रॉम ए। उन्होंने बोल दिया कि starting from A in the following graph and find its weight. इसका वेट भी आपको क्या करना है दोस्तों, फाइंड आउट करना है। देखो सबसे पहले यहाँ पे मैं क्या करूंगा, यहाँ पे जितने भी वर्टेक्स हैं वो मैं बना दे रहा हूँ। देखो ए है, फिर क्या है दोस्तों बी है, फिर क्या है दोस्तों सी है, फिर क्या है दोस्तों डी है, फिर क्या है दोस्तों ई है। मैंने बनाया, एक और यहाँ पे बना दे रहा हूँ A B C D E, एक और बना दे रहा हूँ दोस्तों A B C D E, एक और बना दे रहा हूँ A B C D E. Total मैंने चार बना दिए हैं। अब देखो इसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे बना रहा हूँ ग्राफ। देखो सबसे पहले आप ए वाले पॉइंट पे आ जाओ। ए वाले पॉइंट पे आने के बाद अगर आप देखोगे तो ए से कनेक्टेड क्या क्या है, ए से एक फोर्टीन वाला कनेक्टेड है, ए से एक ट्वेल्व वाला कनेक्टेड है, ए से एक यहां से भी देखो लूप आया है सेवन वाला कनेक्टेड है, और ए से एक टेन वाला भी कनेक्टेड है। आपको चेक करना है कि ये चारों में से मिनिमम कौन सा है दोस्तों, तो उसे हम बोलते हैं नियरेस्ट नेबर मेथड। सबसे मिनिमम कौन सा है दोस्तों, ए के बाजू में जो चारों गए थे तो इसमें से सबसे मिनिमम दोस्तों सेवन है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, देखो यहाँ पे मैं ए लिख रहा हूँ, यहाँ पे बी लिख रहा हूँ, यहाँ पे सी लिख रहा हूँ, यहाँ पे डी लिख रहा हूँ और यहाँ पे ई। फर्स्ट वाले पार्ट में ए से हमें कौन सा सेवन वाला सिलेक्ट करना है, तो जो सेवन वाला है बस वही वाला पार्ट आप दिखाओगे ए से डी, ये हो गया। अब यहाँ पे देखो दूसरा ग्राफ मैं लिख रहा हूँ A B C D E. अब जो पहला वाला ग्राफ था दोस्तों वो तो मैंने सेम टू सेम कॉपी कर दिया। अब यहाँ पे अब आप डायरेक्ट पहुंच चुके हो बी डी पे, यहाँ पे आ गया। अब डी में क्या क्या कनेक्टेड है दोस्तों, एक इलेवन है, एक दोस्तों सिक्स है, एक दोस्तों थर्टीन है, ऐसे टोटल वैल्यूज है। बताओ मिनिमम वैल्यू सिक्स है। इतना इजी है दोस्तों, बिना मतलब का आप इसका टेंशन ले रहे थे। अब देखो यहाँ पे सिक्स वाला अटैच होगा, सिक्स वाला दोस्तों सी पे जा रहा है, तो इस वाले डायग्राम में सी पे आ गया। अब दोस्तों हम सी पे आ गए तो यहाँ पे देखो मैं A B C D E. अब देखो दोस्तों यहाँ पे पहला मैं ये था, फिर मैं यहाँ पे सी पे गया। अब दोस्तों सी पे जाने के बाद अब मिनिमम वैल्यू चेक करो, सी पे से क्या क्या कनेक्टेड है। सी पे से अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों एक एट है, एक दोस्तों सिक्स है, सिक्स तो ऑलरेडी हो चुका है तो सिक्स लिखने की जरूरत नहीं है। और दोस्तों एक नाइन है और एक दोस्तों ट्वेल्व है। बताओ सबसे मिनिमम एट है, एट मतलब दोस्तों ई पे आया है, तो सी से अब डायरेक्ट आपको कहाँ पे आना है दोस्तों, ई पे। ई पे भी आप आ गए। अब ये सेम टू सेम ग्राफ आपको यहाँ पे बनाना है। देखो मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, देखो यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे सी है, यहाँ पे डी है, यहाँ पे ई है। ए से पहले आप यहाँ पे आए थे, फिर आप इस पे गए, फिर आप यहाँ पे आए। अब दोस्तों ई पे जब गए तो ई पे देखो अब क्या क्या कनेक्टेड है। ई पे एक जो वैल्यू दिख रहा है दोस्तों वो आपको क्या दिख रहा है, फाइव। एक वैल्यू दिख रहा है एट तो हो गया है, एक दोस्तों इलेवन दिख रहा है, दो ही वैल्यू दिख रहे हैं, तो फाइव और इलेवन, तो आपके पास ऑप्शन कौन सा मिनिमम वैल्यू क्या है दोस्तों, फाइव। तो देखो ये वाले को ही थोड़ा सा मैं चेंज कर रहा हूँ, चेंज मतलब नीचे थोड़ा सा बना रहा हूँ। देखो यहाँ पे ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया और ये E, A B C D E. अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो मुझे ए से कहाँ पे जाना है दोस्तों, पहले जो ग्राफ पहले से बना हुआ है वो बना दो। ए से मैं डी पे था, ए से मैं डी पे था, डी से फिर मैं सी पे गया, सी से मैं ई पे आया, ई से दोस्तों देखो फाइव वाले पे जाना है, मतलब बी पे जाना है। अब मुझे कहाँ पे आना है, बी पे। बी पे भी आ गया मैं। अब बी पे आने के बाद दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो जितने भी वर्टेक्स हैं अपने सभी वर्टेक्स कवर हो गए। अब सभी के वैल्यूज आप लिख दो। देखो दोस्तों यहाँ पे आप वैल्यूज देखोगे तो इसका सेवन है, इसका वैल्यूज अगर आप देखोगे फिर सेकंड वाले का वैल्यूज कितना था दोस्तों, सिक्स था।
फिर ये वाले का वैल्यू दोस्तों कितना था, एट था, और इसका वैल्यू कितना है दोस्तों, फाइव था। और दोस्तों इसके बाद जैसे ही पूरे वर्टेक्स हो गए कवर, बस आपको फर्स्ट एंड लास्ट को फिर ज्वाइन कर देना है। ज्वाइन कर दिया आपने, और इसका वैल्यू कितना है दोस्तों, फोर्टीन। तो इस तरह से यहाँ पे आपका ग्राफ रुक जाएगा। देखो यहाँ पे एक वर्टेक्स बचा था इसलिए ग्राफ आगे बना। फिर बाद में फर्स्ट एंड लास्ट को आप ज्वाइन कर दो। और आप यहाँ पे आपको क्या बोला है, फाइंड इट्स वेट। आपको क्या बोला है दोस्तों, वेट निकालना है। तो वेट निकालने के लिए दोस्तों तो यहाँ पे आप ऐसे भी लिख सकते हो, weight of the Hamiltonian circuit, ऐसे आप लिख सकते हो। तो इसका अगर हमें वेट निकालना है तो दोस्तों ये जितने भी वैल्यूज हैं सभी को प्लस कर दो। देखो मैं प्लस करके दिखा रहा हूँ, सेवन और सिक्स और एट को प्लस करोगे fourteen, fourteen, twenty eight, twenty eight और ये देखो सेवन और फाइव को प्लस करोगे तो ट्वेल्व होता है। तो फाइनली यहाँ पे टोटल आंसर कितना है दोस्तों, फोर्टी। तो इस तरह से ये क्वेश्चन भी आपका सॉल्व हो गया। उम्मीद कर रहा हूँ कि बहुत अच्छे से ये टॉपिक आपको समझ में आया। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में, और नेक्स्ट लेक्चर में बाकी की भी जो चीज़ें बची है वो भी हम कवर कर देंगे। बहुत ही अच्छे से टॉपिक लेके चल रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।